तो आज हम स्टोरी सुनाएंगे और स्टोरी से बहुत कुछ सीखना है हमें। स्टोरी हमारे लाइफ में बहुत ज़्यादा काम आती है। स्टोरी से हम बहुत जल्दी चीज़ों को समझ जाते हैं। तो एक बार एक छोटा बच्चा होता है, इतना, ठीक है, ये बोलती है, इधर आओ, इधर आओ, ये बोलती है, सर मेरी वैल्यू क्या है? क्या बोलती है? सर मेरी वैल्यू क्या है? वैल्यू मतलब मेरी क्या कीमत है, मैं किस लायक हूँ। बैठ जाओ, किस लायक हो? तो वो छोटा बच्चा अपने पिता से बोलता है कि मैं किस लायक हूँ, मेरी क्या कीमत है। तो उसके पिता उसको एक अच्छा सा पत्थर देते हैं, चमकीला सा, बढ़िया, जो देखा होगा नदियों में होता है ना चमकीला चमकीला पत्थर, ऐसे ही एक अच्छा सा पत्थर देते हैं। कहते हैं इसको लेके जाओ मार्केट में और खड़े हो जाना, जब तुम्हारे पास कोई आए तो और इसकी कीमत पूछे तो उससे कुछ मत बोलना, सिर्फ दो उंगली उठा देना ऐसे। चला गया मार्केट में, बाजार में खड़ा हो गया, एक दो घंटे खड़े रहा। एक बूढ़े बूढ़े अंकल आए, पत्थर देखा, बहुत अच्छा लग रहा था, चमक रहा था। कह रहे हैं बेटा कितने रुपए का दोगे, कितने का दे रहे हो ये पत्थर? तो उसने ऐसे कर दिया। तो उसने कहा दो सौ रुपये, दो सौ रुपये में तो मैं ले लूँगा। कुछ नहीं बोला वो, उसको दिया भी नहीं, घर आ गया। पापा को बताया, पापा और एक अंकल आए थे, बूढ़े बूढ़े थे, उन्होंने दो सौ रुपये बोला है। तो पापा ने उसके कहा कि ठीक है, अब तुम ये पत्थर लेके म्यूजियम में जाओ। म्यूजियम जानते हो ना, जहाँ पुरानी पुरानी चीज़ें रखी होती हैं, संग्रहालय होता है बहुत, वहाँ लेके जाओ। उस पत्थर को वहाँ लेके गया वो। तो ऐसे ही लेके खड़ा था एक कोने में, तो तभी एक की नज़र उस पर पड़ी और बोले बेटा ये पत्थर तो बड़ा अच्छा लग रहा है, कितने रुपए में दोगे ये पत्थर? तो फिर उसने ऐसे कर दिया। तो उसने कहा कितना? बीस हज़ार रुपये में। बीस हज़ार रुपये में दो, ठीक है मैं तुमसे बीस हज़ार रुपये में ले लूँगा, तुम मुझे बेच दो। और वो फिर घर आता है, बोलता है पापा वहाँ म्यूजियम में गया था तो उसने बीस हज़ार रुपये में बोला है। तो फिर उसके पापा ने कहा अच्छा अब तुम इस पत्थर को लेके जहाँ बहुत बेशकीमती पत्थर होते हैं उनकी दुकान में जाओ। पत्थरों की जो दुकान होती है, बेशकीमती पत्थर होते हैं, अंगूठी के पत्थर, सारी चीज़ों के पत्थर। तो वहाँ गया वो, वहाँ पत्थर लेके पहुँचा, खड़ा था।
दुकान बहुत बड़ी थी, बिल्कुल आलीशान दुकान। तो वहीं घूम रहा था ऐसे पत्थर हाथ में लिए। तभी एक जौहरी अंदर से बाहर निकला और बोला, बेटा ये पत्थर तुम्हें कहाँ से मिला? ये पत्थर तो बहुत कीमती है, ये पत्थर तुम लाए कहाँ से? और उसके हाथ से वो पत्थर ले लिया और बोला कि बताओ ये पत्थर मुझे तुम कितने में दोगे, ये तो बहुत कीमती पत्थर है। तो उसने ऐसे कर दिया। तो उसने क्या बोला, कितना? दो करोड़ रुपए? दो करोड़ रुपए लोगे? ठीक है, मैं तुमसे ये पत्थर दो करोड़ में ख़रीदने के लिए तैयार हूँ, तुम मुझे ये पत्थर दो करोड़ में दे दो। फिर वो घर आया और पिता से अपने बताया कि पापा, वहाँ एक आदमी मिला था, उसने बोला कि दो करोड़ में मैं पत्थर खरीद लूँगा। क्या बोला उसने कि मैं दो करोड़ रुपए में वो पत्थर खरीद लूँगा। तब उसके पिता ने बताया कि बेटा, इसी प्रकार तुम्हारे जीवन की भी वैल्यू है। जिस जगह पर तुम खड़े होगे उस जगह पर तुम्हारी वैल्यू लग जाएगी। जैसे कोई कितना भी पढ़ा लिखा हो, अगर वो देखते हैं ना जहाँ मजदूरों का वो लगता है, सुबह सुबह मजदूर जाते हैं, खड़े होते हैं भीड़ लगा के, कितना भी पढ़ा लिखा आदमी हो अगर उनके बीच में खड़ा हो जाएगा तो लोग क्या बोली लगाएंगे, चलोगे हमारे यहाँ काम है, चार सौ रुपये देंगे दिहाड़ी, बोलेंगे कि नहीं? कितना भी पढ़ा लिखा हो वो इंसान अपनी योग्यता लेके दूसरी जगह चला जाएगा तो उसकी और कुछ वैल्यू लग जाएगी। वही इंसान अपनी योग्यता लेके I S P C S बन जाएगा तो उसकी योग्यता अलग हो जाएगी। तो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपनी योग्यता क्या बनाना चाहते हो। जैसे लोगों के बीच में रहोगे, जैसे अपनी योग्यताएं बनाओगे, वैसी ही तुम्हारी वैल्यू बढ़ेगी, उतने ही तुम कीमती वजनदार बनते चले जाओगे। तो इस कहानी से क्या शिक्षा मिली?
हम जहाँ भी खड़े होंगे हमें उतनी ही वैल्यू मिलेगी।
हम जैसे माहौल और जैसे लोगों के साथ रहेंगे हमारी वही वैल्यू बन जाएगी। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को कीमती बनाना है, ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को योग्य बनाना है और अच्छे लोगों के साथ रहना है। ठीक है, तो ये इस कहानी से हमको शिक्षा मिलती है।